कि डिप्लोमा इन फार्मेसी तीन महीने की हॉस्पिटल ट्रेनिंग करते हैं गवर्नमेंट फार्मासिस्ट की, डॉक्टर की निगरानी में, जहाँ पर वो सीखते हैं कि दवाओं को कैसे डिस्पेंस करना है, स्टोर कैसे करना है और साथ ही साथ पेशेंट की काउंसलिंग कैसे करनी है। ये सारी चीज़ें डिप्लोमा इन फार्मेसी के कोर्स में ही सिर्फ अवेलेबल है, जो उनके तीन महीने के हॉस्पिटल ट्रेनिंग में उनको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में करवाई जाती है। नमस्कार साथियों, जय हिंद। कल मैंने एक नोटिफिकेशन डाला था जिसमें गवर्नमेंट फार्मासिस्ट यानी सरकारी पदों पर जो फार्मासिस्ट की वैकेंसी निकलेगी बिहार में, उसमें सिर्फ डी फार्मा वाले ही एलिजिबल होंगे, ऐसा जो है उस नोटिस में लिखा गया था, जो कि बिहार सरकार ने अपने गैजेट के द्वारा प्रकाशित किया था और लोगों को बताया था। अब यहाँ पर कहना है कुछ लोगों का कि ये फेक न्यूज़ है, तो मैं आज आपको पूरा प्रोसेस बता दूंगा जिससे आप वो पूरा पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं जो हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है, और साथ ही साथ कारण भी बताऊंगा कि क्यों डिप्लोमा इन फार्मेसी वाले ही गवर्नमेंट फार्मासिस्ट यानी सरकारी पदों के लिए जो फार्मासिस्ट की वैकेंसी निकलती है उसके लिए एलिजिबल है। आप सभी से बस मेरा यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि इस तरह की अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए जानते हैं कि आपको ये कैसे प्राप्त होगा। आपको गूगल में लिखना होगा बिहार सरकार गैजेट। जैसे ही आप इसे सर्च करेंगे तो आपको जो लिंक मिलेगा वो आपको पहला लिंक में क्लिक करना होगा जहाँ पे ई गैजेट लिखा होगा बिहार सरकार का। जैसे ही वहाँ पे क्लिक करेंगे तो बिहार सरकार के द्वारा जारी किया गया सारा गैजेट जो है, आप बिहार सरकार के द्वारा जारी किया गया जो गैजेट है वो आपको वहाँ पे दिख जाएगा और आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपका ये पीडीएफ जो है पूरी तरह से खुल जाएगा, जिसमें ये साफ शब्दों में लिखा गया है कि जो नियमावली बनी है वैकेंसी को लेकर के, जिसमें पहले पंद्रह सौ उनचालीस पोस्ट था, बाद में इसे तीन हज़ार से ज़्यादा पोस्ट की बढ़ा दिया गया है क्योंकि बिहार में फार्मासिस्ट की बहाली करनी है। तो इसमें साफ तौर पर कहा गया है कि आप देख सकते हैं नीचे में नोट करके लिखा है राज्यपाल के हस्ताक्षर से ऊपर कि बी फार्मा और एम फार्मा वाले तभी एलिजिबल हो जाएंगे जब वो डिप्लोमा इन फार्मेसी का कोर्स करेंगे। यानी अभी तक सिर्फ डिप्लोमा इन फार्मेसी वाले ही एलिजिबल हैं, ये एक एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। इसके बारे में माननीय पटना हाई कोर्ट ने भी निर्णय दिया था ताकि लोगों को ये भ्रम ना रहे। और इसके पीछे का कारण ये हो सकता है कि डिप्लोमा इन फार्मेसी तीन महीने की हॉस्पिटल ट्रेनिंग करते हैं गवर्नमेंट फार्मासिस्ट की, डॉक्टर की निगरानी में, जहां पर वो सीखते हैं कि दवाओं को कैसे डिस्पेंस करना है, स्टोर कैसे करना है और साथ ही साथ पेशेंट की काउंसलिंग कैसे करनी है। ये सारी चीज़ें डिप्लोमा इन फार्मेसी के कोर्स में ही सिर्फ अवेलेबल है, जो उनके तीन महीने के हॉस्पिटल ट्रेनिंग में उनको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में करवाई जाती है।
वो सिर्फ डिप्लोमा वाले ही बन सकते हैं। तो ये एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ है जिसको मैंने आज आपको प्रूफ के सामने दिया। ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है, ये सरकार के द्वारा गजट प्रकाशित करके बताया गया है। इसके अलावा आप इस विषय पर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।